Hello dear students, this is Professor Vishal Gupta and our today's topic is over here CSR and scope of CSR. तो सबसे पहले हम लोग जो डिस्कशन करेंगे वो है CSR. CSR देखिए Corporate Social Responsibility. कॉर्पोरेट मतलब होता है कंपनी, सोशल मतलब समाज, रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जिम्मेदारियां। सिंपल बात है, यह जो कॉर्पोरेट्स हैं, जो कंपनीज हैं, वह इसी समाज में पली बढ़ी हैं, इसी समाज ने उनको पाला है। जैसे एग्जांपल, एक माँ बाप अपने बच्चे को पालता है, उसी तरीके से इस समाज ने कॉर्पोरेट को पाला है। आप अज्यूम कीजिए कि अगर समाज के अंदर कस्टमर ना हो, अगर समाज के अंदर एम्प्लॉयज़ ना हो, अगर समाज के अंदर गवर्नमेंट ना हो, तो क्या यह बिजनेस उस समाज में चल सकते हैं? तो definitely hundred and thousand per percent answer is no. बिना कस्टमर, बिना एम्प्लॉयज़, बिना गवर्नमेंट के कभी भी बिजनेस नहीं चल सकते हैं। तो सेम उसी तरीके से जैसे एक माँ बाप अपने बच्चे को पालते हैं, उसी तरीके से समाज एक सोसाइटी है जो कि कंपनी को पाल के बड़ा करता है। जैसे एक बच्चे को पावरफुल बनाने में, आ, उसको आ, किसी लायक बनाने में माँ बाप का योगदान होता है, उसी तरीके से कंपनी को किसी लायक, किसी कंपनी को किसी मुकाम पर पहुंचाने में समाज का एक योगदान होता है। जैसे एग्जाम्पल अभी मैं बोलता हूँ, कोई बच्चा बहुत अच्छा हो गया, बहुत बड़ा हो गया, बहुत पावरफुल हो गया, तो डेफिनेटली उसके माँ बाप का कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है। उसी तरीके से चाहे रिलायंस हो, चाहे टाटा हो, चाहे महिंद्रा हो, अगर वो इस मुकाम तक पहुँचे हैं तो डेफिनेटली समाज ने उनको पहुँचा है। तो जिस तरीके से एक बच्चा अगर बड़ा हुआ, उसको माँ बाप ने पाला, तो उस बच्चे की माँ बाप के लिए कुछ जिम्मेदारियाँ होती है। अगर वो बच्चा उस माँ बाप की जिम्मेदारियों को ना पालन करे, माँ बाप का ध्यान ना रखे बड़ा होके, तो उस बच्चे को नालायक कहेंगे। उसी तरीके से जब एक कंपनीज अपने आप को इतना ग्रो अप कर लेती हैं, इतना कमाने लगती हैं, तो उस कंपनी की भी जिम्मेदारी बनती है कि उस समाज ने, उस सोसाइटी ने जिसको, जिसने उसको पाला है, उनके लिए वो कंपनी कुछ करे। याद रखिए, जैसे बच्चा एकदम छोटा है तो उस वो कुछ अपने माँ बाप के लिए नहीं ज़्यादा कर पाएगा, लेकिन जब बड़ा होगा तो ज़रूर करना चाहिए। उसी तरीके से कंपनीज़ की भी कुछ लिमिट्स दी गई हैं कि अगर वो कंपनी की लिमिट उससे ज़्यादा हो तो उसे अपने माँ अपने माँ बाप मतलब अपने सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहिए। वो लिमिट के बारे में हम लोग आगे स्कोप में डिस्कशन करेंगे। फिलहाल कॉर्पोरेट की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ किसके लिए बनती हैं? सिंपल है, जो भी समाज के जिन लोगों ने उसको आगे बढ़ने में मदद की है, वो बहुत सारे लोग हो सकते हैं। वह आपका कस्टमर हो सकता है, वह आपका इन्वेस्टर्स हो सकता है, वह आपका जनरल पब्लिक हो सकता है, वह आपका शेयर होल्डर्स हो सकता है। जो भी लोग हैं, आपको उनके लिए कॉन्शियस रहना है, उनके लिए आपको मिलकर अच्छी तरह से काम करना है, आपको एनवायरनमेंट का ध्यान देना है, अपने देश की इकॉनमी का ध्यान देना है, अपनी गवर्नमेंट का ध्यान देना है। बिना इन सब का ध्यान दिए आप याद रखिए कभी भी एक अच्छी कंपनी माने नहीं जाएंगे। अब आप बोलेंगे सर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन डिसाइड करेगा क्या करना चाहिए? तो मैं आपको बता दूं कि 1956 के अंदर में जो कंपनीज एक्ट 1956 था उसके अंदर तो कुछ नहीं था, लेकिन जो आपका न्यू कंपनीज एक्ट आया 2013, उसके अंदर एक एक्ट है एक्ट में सेक्शन 135, जिसके अंडर में आपको CSR के बारे में बताएगा। बट स्टिल यह आपकी self regulatory, self discipline matter है कि आप उसका कैसे इस्तेमाल करेंगे। उसमें आपको परसेंटेज वगैरह बताया गया कितना आपको यूज़ करना है CSR के तौर पे, बट कैसे यूज़ करना है वो आपका सेल्फ मॉडल है। आप क्या कर सकते हैं, सिंपल बात है, समाज के अंदर कहीं कोई एरिया जहाँ पे साफ़ सफाई का प्रॉब्लम है, आप साफ़ सफाई करवा सकते हैं। आपको लगता है कहीं स्ट्रीट लाइट आपने लगवाया, वो भी आपका एक पार्ट हो गया CSR का, मतलब समाज का भला। आपने कहीं पानी का प्रॉब्लम है, आपने वहाँ पर पानी का बंदोबस्त करवा दिया, तालाब खुदवा दिया। जैसे एग्जाम्पल बिस्लेरी ने एमपी में कई सारे तालाब वगैरह खुदवाए हैं ताकि वहाँ पे जनरल पब्लिक को पानी वगैरह का बंदोबस्त हो सके। कुछ भी इवन आपने एक नाली तक बनवा दिया, that is also a part of CSR। मतलब इन शॉर्ट कोई भी चीज़ जिसकी वजह से समाज में रहने वाले लोगों का भला हो, वो आपके Corporate Social Responsibility के तौर पे काउंट होता है। मतलब आप समाज के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी कर रहे हैं। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे corporate social responsibility is self regulating business model. Self regulating मतलब जो खुद वो डिसाइड करता है, aims to contribute to societal goal और सपोर्ट वॉलंटरी। वॉलंटरी मतलब अपनी मर्जी से और एथिकली ओरिएंटेड प्रैक्टिस है। एथिकली मतलब एक भलाई के लिए, अपने कमाने के लिए नहीं, भलाई के लिए जो काम करते हैं वो आपका आता है Corporate Social Responsibility. और किसी भी तरीके से they can decide their model, नाली बनवा सकते हैं, गरीब बच्चों को पढ़ाने का बंदोबस्त कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, वहाँ पे अंधेरा स्ट्रीट लाइट का बंद, एनीथिंग एनीथिंग जो भी उन्होंने किया समाज के लिए, अपने प्रॉफिट के लिए नहीं, उसको हम लोग CSR के कैटेगरी में काउंट करते हैं। यहाँ पे स्कोप का एक समरी देख लेते हैं, बाद में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। पहला स्कोप, स्कोप मतलब दायरा, CSR के दायरे में क्या क्या आता है। सबसे पहला Applicability of CSR। CSR किसके ऊपर अप्लाई होगा? कल की कोई कंपनी का चालू हुई है जिसके पास 1 लाख का कैपिटल है, उसके ऊपर CSR अप्लाई नहीं होता है। हाँ, अपनी मर्जी से समाज के लिए कुछ करना चाहे तो अलग बात है। CSR Committee, एक ग्रुप बनाया जाता है, एक कमेटी बनाई जाती है जो डिसाइड करती है कैसे क्या करना है। CSR Activities मतलब वो क्या क्या काम करती है। Allocation of Funds, कितना फंड एलोकेट करना मतलब कितना फंड इस्तेमाल करना है। Non-Compliance of C R CSR Activities, अगर कोई कंपनी या कोई ऑफिसर अगर CSR Activities को फॉलो नहीं करता है, कम Non-Compliance मतलब अगर उसे पूरा नहीं करता है तो उसके साथ क्या किया जाएगा। तो चलिए अब हम लोग डिटेल में जाते हैं इसके बारे में। चलिए तो हम लोग आ जाते हैं Applicability of CSR। Applicability मतलब किसके ऊपर अप्लाई होगा CSR, सबके ऊपर नहीं होता है। तो आपकी Applicability किसके ऊपर है CSR की? सबसे पहला कंडीशन, इसमें तीन कंडीशन, अगर तीन कंडीशन में से आप किसी को भी के भी अंडर में आते तो आपको CSR के दायरे में आप आएंगे। सबसे पहला, कंपनी का नेट नेटवर्थ अगर 1500 मतलब डेढ़ हज़ार करोड़ से ज़्यादा है तो। अब नेटवर्थ क्या होता है? नेटवर्थ एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है अकाउंट का, बट मैं एक सिंपल लैंग्वेज में बात करता हूँ। एसेट माइनस लाइबिलिटीज़, मतलब जो भी आपका एसेट है उसमें से आपने लाइबिलिटीज़ माइनस किया तो आपका जो बचा that is net worth. तो डेढ़ हज़ार करोड़ या उससे ज़्यादा का नेटवर्थ रहेगा तो आपको CSR के दायरे में आ पाएंगे। दूसरा, टर्नओवर अगर उस कंपनी का एक हज़ार करोड़ या उससे ज़्यादा, टर्नओवर का मतलब होता है सेल्स, अगर उस कंपनी का सेल्स ईयरली एक हज़ार करोड़ या उससे ज़्यादा का है तो उससे CSR के दायरे में आ जाएगी कंपनी। या तीसरा मैटर है, उस कंपनी का प्रॉफिट फिफ्टीन करोड़ या उससे ज़्यादा है, अगर कंपनी पंद्रह करोड़ या उससे ज़्यादा अगर कमाती है तो उसे CSR क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब consumer sorry corporate social responsibility के लिए ध्यान देना पड़ेगा और उसे एक कमेटी बनाना पड़ेगा जिसको हम बोलेंगे Corporate Social Responsibility Committee बोलेंगे। एंड यह आपका रूल आया फर्स्ट अप्रैल 2014 से आया। All companies shall spend in every financial year at least two percent of the average profit of preceding three financial years. आप ये समझ लीजिए इसका मतलब क्या होता है। कोई भी कंपनी, अब क्वेश्चन मार्क, चलिए ठीक है CSR पे खर्च तो करना, लेकिन कितना खर्च करना वो भी एक क्वेश्चन मार्क आता है। तो पिछले तीन सालों का आपका जो प्रॉफिट है उसके एवरेज का टू परसेंट। अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, पिछले तीन साल का, इस साल का नहीं, क्योंकि इस साल का तो अभी तो कैलकुलेशन ही चल रहा है, इस साल का थोड़ी पता रहेगा आपको कितना प्रॉफिट है। पिछले तीन साल का मान लीजिए, अभी इसके पहले के तीन साल लेते हैं, मान लीजिए कि पिछले साल हमारा प्रॉफिट सिक्स लैक्स था, उसके पहले हमारा प्रॉफिट फाइव लैक्स था, उसके पहले हमारा प्रॉफिट सेवन लैक्स था। तो six lakhs plus five lakhs plus seven lakhs इतना होगा, six plus five eleven plus seven eighteen lakhs हो गया। इसका एवरेज, एवरेज मतलब थ्री इयर्स का आपने टोटल किया तो डिवाइड बाय थ्री, तो एटीन डिवाइड बाय थ्री कितना होगा आपका एवरेज प्रॉफिट आएगा सिक्स लाख रुपीस आएगा। तो उस सिक्स लाख का कितना परसेंट आपको यूज़ करना है, टू परसेंट यूज़ करना, almost it will be twelve thousand. तो आपको कितना यूज़ करना है, खाली टू परसेंट उसका CSR के लिए यूज़ करना। उससे ज़्यादा किया तो वेरी गुड, बढ़िया है, लेकिन कम से कम आपको टू परसेंट तो यूज़ करना ही करना है। Next one is here, the company shall be required to incorporate its board report. Company को अपना एक बोर्ड रिपोर्ट बनाना पड़ता है। देखिए बोलने को तो कंपनी बोल देगी कि भाई हमने टू परसेंट खर्च किया, हमने फोर परसेंट खर्च किया, हमने टेन परसेंट खर्च किया, लेकिन कैसे मान ले इस बात को। तो कंपनी को अपना एक हर साल एनुअल बोर्ड रिपोर्ट बनाना पड़ता है जिसके अंदर ये सब डिटेल्स दी होंगी। क्या क्या, सबसे पहला brief outline of the company, company का आउटलाइन क्या है, कंपनी क्या करती है, कितना कमाती है, सब। Composition of CSR committee, CSR committee में कौन कौन है, क्या क्या है, सब डिटेल वो हम लोग आगे भी पढ़ेंगे। Average net profit for last three years, पिछले तीन सालों में कंपनी का कितना एवरेज प्रॉफिट रहा है। प्रिस्क्राइब्ड CSR एक्सपेंडिचर, कितना उसने खर्चे कर रहे हैं CSR में, आई मीन जो आपका Corporate Social Responsibility उसमें कितना खर्चे कर रहे हैं। Details of money spend on CSR, कितना उन्होंने कहाँ कहाँ खर्च किया, बोलने के लिए खाली नहीं चलता है, दिखाना पड़ेगा डिटेल कि भाई इतना हमने एजुकेशन के लिए खर्च किया, इतना साफ सफाई के लिए खर्च किया, इतना स्ट्रीट लाइटिंग के लिए खर्च किया है, इतना गरीब बच्चों पे खर्च किया, जो भी है।
In case of company has failed to spend two percent of the average net profit of last five last three financial year, reason thereof. अच्छा ठीक है, हो सकता है कभी कभार, देखिए वो भी इंसान है, गलतियाँ हो सकती हैं। अगर वो किसी साल में अगर दो परसेंट एवरेज प्रॉफिट का नहीं खर्च कर पाए तो उसके लिए उनको रीज़न बताना पड़ेगा, वैलिड रीज़न कि भाई आखिर क्यों नहीं खर्च कर पाए। जैसे एग्जांपल मैं बोलता हूँ, अगर कोई प्रॉब्लम आ गया किसी कंपनी में नहीं खर्च कर पाए तो उसका वैलिड रीज़न बताना पड़ेगा। अगर वैलिड रीज़न नहीं बताया तो फिर वापस से प्रॉब्लम यह होगा कि उनको पेनल्टी हो सकती है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। नेक्स्ट, CSR Committee. अगर कोई भी कंपनी CSR के दायरे में आती है, जैसा मैंने आपको बताया कौन आएगा, जिसका नेटवर्थ 1500 करोड़ या उससे ज़्यादा है, या फिर उस कंपनी का सेल्स 1000 करोड़ या उससे ज़्यादा है, या फिर उस कंपनी का प्रॉफिट 15 करोड़ से ज़्यादा है, तो अगर उस दायरे में आती है तो उस कंपनी को एक CSR Committee बनाना पड़ता है। और वो कमेटी के अंदर कौन होगा, सबसे पहले चार डायरेक्टर होने चाहिए। कितने? कम से कम फोर डायरेक्टर होने चाहिए। और खाली डायरेक्टर्स को कमेटी बना दिया, ग्रुप बना, देखिए कमेटी क्या होता है, एक ग्रुप होता है जो किसी पर्टिकुलर काम के लिए बनाया जाता है, उसको बोलते हैं कमेटी। अब चार लोगों का ग्रुप बना दिया, अब उसके बाद वो लोग घर पे अपने सो रहे हैं दस साल से, ऐसा नहीं चलता है। कम से कम उनका दो बार ऑफिशियल मीटिंग होना चाहिए। कितनी बार? साल में कम से कम दो बार मीटिंग होना जरूरी है। CSR committee will recommend the formal CSR policy. Formal मतलब ऑफिशियल पॉलिसी वो लोग रिकमेंड करेंगे। क्या क्या वो लोग रिकमेंड कर सकते हैं? सबसे पहला CSR Activities. आखिर वो CSR के तौर पे क्या करेंगे? साफ़ सफाई करवाएंगे, या फिर बच्चों को एजुकेट करेंगे, या फिर स्ट्रीट लाइटिंग पे खर्चे करेंगे। जो भी कुछ करने वाले हो कि उसका लिस्ट बनाने चाहिए। प्रिपेयर्स बजट, एक बजट बनाएंगे, स्ट्रीट लाइट पे कितना खर्च करना है, बच्चों के लिए कितना खर्च करना है, बैकवर्ड एरियाज पे कितना खर्च करना है, उसका एक बजट बनाएंगे। Describe how the company will implement the project. चलो ठीक है, यह बजट बनाना तो आसान है, लेकिन क्वेश्चन मार्क उसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे उसका भी एक वो लोग रूल, एक सिस्टम बनाएंगे। जैसे एग्जांपल होता है ना, हमें पढ़ना है, हम अपना पूरा टाइम टेबल तो बना लेते हैं, कल सुबह चार बजे उठेंगे, दस बजे तक पढ़ेंगे, फिर एक घंटे नाश्ता करेंगे, फिर पढ़ेंगे। वो खाली वो प्रिपेयर करना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसे इम्प्लीमेंट कैसे करना वो भी इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज चार बजे कल सुबह उठने वाले थे और उठते हो शाम को चार बजे, तो ऐसा भी होता है। तो खाली बजट बनाना इंपॉर्टेंट है, उसे इम्प्लीमेंट करना भी इंपॉर्टेंट है। Next, establish a transparent means to monitor progress. Transparent मतलब एकदम क्लियर, क्रिस्टल क्लियर एक सिस्टम रखो ताकि जिसमें ये बात पता चले कि आप कहाँ कितना खर्च कर रहे हो, उसमें कुछ झोल झपाटे होने नहीं चाहिए। एक एकदम क्लियर कट सिस्टम रखो जिसमें सबको बातें समझ में आए कि भाई आप कितना खर्च कर रहे हो, कहाँ खर्च कर रहे हो, कैसे खर्च कर रहे हो। अदरवाइज़ आपको गवर्नमेंट की तरफ से पेनलाइज किया जा सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट स्लाइड है CSR Activities लिस्ट। आप क्या-क्या CSR Activities के तौर पे कर सकते हैं वो हमें यहाँ पे डिस्कस करना है। तो काफ़ी लेंदी है, हमें लाइन बाय लाइन यहाँ पे देखना पड़ेगा। पहला है improve the life of under privileged. Under privilege मतलब जो पिछड़े लोग हैं, जो बैकवर्ड लोग हैं, उनकी लाइफ को कैसे सुधारा जाए। उसमें S T, S C, S T, O B C, मैं कास्ट वाइज वापस बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ इकोनॉमिकली बैकवर्ड, जो पिछड़े हुए आदिवासी वगैरह टाइप के लोग हैं, उनको कैसे ऊपर लाया जाए। नेक्स्ट, इरेडिकेटिंग हंगर, इरेडिकेट करना तो दूर करना, भूखमरी को दूर करना। Poverty and malnutrition, malnutrition भी वही भूखमरी में आ जाता है। प्रमोटिंग प्रिवेंटिव हेल्थ केयर, लोगों के हेल्थ का ध्यान देना। सैनिटेशन, साफ सफाई। Making available safe drinking water, सबके लिए पीने के लिए पानी का बंदोबस्त करना। Afterward education, including special education and employment, enhancing vocational skill specially among the children. Special education and and employment enhancing vocational skill, इसका मतलब समझ लीजिए। स्पेशल एजुकेशन की ज़रूरत कब पड़ती है? जब कोई बच्चा डिफरेंटली एबल्ड है। डिफरेंटली एबल्ड किसको बोलते हैं? स्पेशल चाइल्ड। जैसे एग्जांपल कोई बच्चा अंधा है, बहरा है, उसको स्पेशल टाइप के एजुकेशन की ज़रूरत पड़ती है, तो उसका भी बंदोबस्त करना चाहिए। वोकेशनल स्किल में क्या होता है वो समझ लीजिए। हमारे इंडिया में जो अब तक कुछ सालों पहले तक जो सिस्टम था वह खाली बुक सिस्टम था, लेकिन वह किसी काम बच्चों को नहीं आता जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं। तो वोकेशनल स्किल के अंदर वह क्या कुछ ऐसा सीख सकते हैं जो स्किल बेस्ड हो, जो उनको फ्यूचर में काम आए। वुमन और लेडीज़ का ध्यान देना, एल्डरली जो बुजुर्ग हैं, बूढ़े हैं, जो कुछ नहीं कर सकते उनका ध्यान देना। The different abled, different different abled मतलब वही जो मैंने आपको बताया, जो अभी स्पेशल टाइप के, जैसे कोई लूला है, कोई लंगड़ा है, कोई बहरा है, अंधा है, this. And livelihood enhancement project, और रोजी रोटी के लिए लोगों को बंदोबस्त करना। Reducing child mortality and improving maternal health, जो बच्चे पैदा होते हैं उनको, वो जो मर जाते हैं पाँच साल के अंदर होता है, छोटे बच्चे जो होते हैं उनका डेथ रेट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उनका ध्यान देना, कैसे उनकी मोर्टेलिटी रेट को कम किया जा सकता है, उनकी डेथ को कम किया जा सकता है। Next, ensuring environmental sustainability, environment को ध्यान देना, इकोलॉजिकल सिस्टम को ध्यान देना, हमारे एयर वाटर सब कुछ को ध्यान देना। Next, employment enhancing vocational skill, वापस वही चीज़, ऐसी स्किल डेवलप कीजिए जिससे कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। Next, measures for benefit of armed force veterans, veteran का मतलब मैं आपको बता दूं, वह जो ऑलरेडी लड़ाई लड़ चुके हैं सैनिक और अभी रिटायर्ड हो चुके हैं, ऐसा कुछ हो चुका उनका ध्यान देना। वॉर विडोज, कोई सैनिक की डेथ हो गई वॉर में, उनकी विडोज जो विधवा हैं एंड their dependent, जैसे उनके बच्चे हैं, उनके माँ बाप हैं, उनका ध्यान देना। Training to promote rural sports, rural sports और नेशनल रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स, खेलकूद को बढ़ावा देना, इंप्रूव करना। Contribution to PM national relief fund या कोई भी फंड जो देश के लिए सोशियो इकोनॉमिक के लिए काम करता है, बैकवर्ड एरियाज़ को ऊपर लाने के लिए काम करना, उनको क्या करना, कंट्रीब्यूट करना, उनको पैसे वाइज उनको मदद करना, उनको पर्सनली मदद करना, यह सारी चीज़ें आपकी CSR Activities के दायरे में आ जाती हैं। Allocation of Funds, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो पिछले तीन सालों का आपका एवरेज प्रॉफिट है उसका टू परसेंट आपको फंड इस्तेमाल करना है CSR के लिए, कम से कम, उससे ज़्यादा आप करें तो बेटर, बट कम से कम टू परसेंट आपको यूज़ करना है।
नाउ सबसे पहले there is no specific penal provision for non compliance of act. कोई स्पेसिफिक रूल तो नहीं है कि आपको कहाँ कितना पैसा यूज़ करना है, बट जो आपको दिया गया limit two percent whatever is there, अगर आपने उतना प्रॉपर डिस्क्लोजर नहीं किया, प्रॉपर नहीं काम किया, तो आपके ऊपर पेनल्टी होगी। पहला देखिए, हाउएवर नॉन डिस्क्लोजर और absence of detail about the CSR policy, आपके बोर्ड ने अगर अट्रैक्ट नहीं, अगर काम नहीं किया प्रॉपर, तो आपको पेनल्टी हो सकती है। वो पेनल्टी क्या होगी? सबसे पहली पेनल्टी कम से कम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से लेकर ट्वेंटी फाइव लैक्स तक का कंपनी के ऊपर फ़ाइन लग सकता है। अगेन लिसन, कम से कम फिफ्टी थाउजेंड और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी फाइव लैक्स तक का फ़ाइन लग सकता है। और ये तो हो गया कंपनी। और plus some time it happen कि भाई कंपनी की गलती नहीं होती है, बल्कि किसी ऑफिसर की गलती होती है, उसने नहीं काम बराबर किया, उसने कुछ झोल झाल किया। तो अगर किसी ऑफिसर की गलती है तो उस ऑफिसर को क्या हो सकता है, उसको कम से कम fifty thousand fine, again listen, कम से कम फिफ्टी थाउजेंड फाइन या ज़्यादा ज़्यादा फाइव लैक्स फाइन। देखिए ऑफिसर की बात हो रही है, कंपनी की नहीं। वहीं पर कंपनी को मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड और मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव लैक्स हो सकता है। ऑफिसर को जैसा मैंने वापस एक बार रिपीट कर देता हूँ, fifty thousand minimum, five lakhs maximum हो सकता है। वह फाइन के साथ साथ उसको तीन साल तक की जेल भी हो सकती है। फाइन भी हो सकता है, जेल भी हो सकती है, ये भी उसके लिए पॉसिबल हो सकता है। तक जो हमने पढ़ा उसका एक बार समरी देख लेते हैं। पहला, Applicability of CSR किसके ऊपर अप्लाई होगा? पहला कंडीशन, जिसका नेटवर्थ 1500 करोड़ या उससे ज़्यादा हो, या फिर उसका सेल्स 1000 करोड़ से ज़्यादा हो, या फिर उसका नेट प्रॉफिट फिफ्टीन फिफ्टीन करोड़ से ज़्यादा हो। CSR Committee, आपको एक कमेटी बनानी पड़ेगी जहाँ पे एटलीस्ट चार डायरेक्टर होने चाहिए और वो ईयरली कम से कम दो बार मिलने चाहिए। CSR Activities में क्या क्या होना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे आप किसी बैकवर्ड प्रिविलेज पर्सन का ध्यान देना, वॉर विडोज़ वगैरह का ध्यान देना, ये कुछ भी आप कर सकते हैं जो भी समाज के लिए अच्छा हो। Allocation of Funds, पिछले तीन सालों में जो आपका एवरेज प्रॉफिट है उसका कम से कम दो परसेंट आपको CSR के लिए यूज़ करना है। Non-Compliance, अगर आपने CSR Activities फॉलो नहीं किया तो कंपनी ने अगर नहीं किया तो कंपनी को fifty thousand minimum fine, maximum twenty five lakhs का फ़ाइन। अगर किसी ऑफिसर की गलती है तो उसको मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड का फ़ाइन, मैक्सिमम फाइव लैक्स का फ़ाइन, प्लस उसको थ्री इयर्स तक का जेल भी हो सकता है। I hope all of you have enjoyed and learn many thing from the video. And if still anybody have any doubt or confusion, you can ask in the comment. And if any guidance or feedback, you can write also in the comment. I'll improve from next video. Thank you very much to all of you for watching the video.